क्या Rinku Singh MS Dhoni की तरह एक ग्रेट FINISHER बन सकते हैं? इसका जवाब आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले हम आपको बता दें कि आखिर इसकी शुरुआत कब से हुई कि लोग जो है वो Rinku Singh का कंपैरिजन महेंद्र सिंह धोनी के साथ कर रहे हैं। अगर आईपीएल 2023 की बात करी जाए तो यश दयाल के एक ओवर में पांच छक्के लगाए थे Rinku Singh ने। केकेआर को जरूरत थी अट्ठाईस रनों की और ये जो रन थे कहीं ना कहीं Rinku Singh ने बना दिए थे। तब से जो है वो सोशल मीडिया पर इस बात की डिबेट शुरू हो गई थी कि क्या Rinku Singh महेंद्र सिंह धोनी की तरह टीम इंडिया में भी उस FINISHER का काम कर सकते हैं। अब Australia के खिलाफ जब टी ट्वेंटी सीरीज हुई, यहां पर भी Rinku Singh ऐसा ही कुछ काम करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये डिबेट जो है वो अब आगे काफी जा चुकी है। सबसे पहले Harsha Bhogle की अगर बात करी जाए तो उन्होंने क्या रिएक्शन दिया है, क्या कहा है, ये उर्विका आपको बताने वाली है।
बिल्कुल कपिल, जैसा कि हमें प्रदर्शन Rinku Singh का देखने को मिल रहा है, हर कोई किसी ना किसी से उनको कंपेयर कर रहा है। कहीं पर उनकी कंपैरिजन जो है MS Dhoni से हो रही है कि जिस तरीके से MS Dhoni batting किया करते थे उस तरीके की बैटिंग जो है हमें Rinku Singh में नजर आ रही है। अगर हम बात करें Harsha Bhogle की तो उनका इन सारी बातों को चलते हुए कहना है कि don't compare Rinku Singh with MS Dhoni. कहीं ना कहीं सरासर इसका मतलब ये है कि जब हम किसी भी क्रिकेटर को किसी और से कंपेयर करते हैं तो उस क्रिकेटर पर प्रेशर बनता है, जिस प्रेशर के चलते शायद उसका असर उसकी परफॉर्मेंस पे दिखने के ज़्यादा चांसेस होते हैं।
बिल्कुल, तो आगे बढ़ते हैं और आपको फटाफट ये बता देते हैं कि ये जो सीरीज खेली गई है उसमें Rinku Singh ने कितने रन बनाए हैं। पहले टी ट्वेंटी मैच की अगर बात करी जाए तो चौदह बॉलों में बाईस रन बनाए थे, चार चौके थे, छक्के इसमें शामिल नहीं थे, कोई सिक्स नहीं था। दूसरे मैच की अगर बात करी जाए तो Rinku Singh का परफॉर्मेंस और ज्यादा शानदार जो है वो हो जाता है। नौ बॉलों के अंदर इकतीस रन बनाए, चार चौके और दो छक्के। तो इसके बाद जो है वो उर्विका आपको बताने वाली है Rinku Singh का टी ट्वेंटी करियर कैसा रहा है। फिर हम MS Dhoni के साथ उनका कंपेरिजन करेंगे और देखेंगे कि फिलहाल स्टैट्स जो है वो क्या बताते हैं।
अगर नज़र हम Rinku Singh के टी ट्वेंटी करियर पर डालते हैं तो उन्होंने कुल सात मैचेस खेले हैं, चार इनिंग्स खेली हैं, एक सौ अट्ठाईस रन उनके नाम है और हाई स्कोर उनका रहा है अड़तीस रन का, एवरेज है एक सौ अट्ठाईस और स्ट्राइक रेट है दो दो सौ सोलह पॉइंट नौ पाँच।
बिल्कुल, और अब हम कंपैरिजन करेंगे MS Dhoni के संग जो Cricket के लेजेंड रहे हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप उन्होंने जिताया था, अट्ठानवे मैच खेले, पिचासी इनिंग्स उनके नाम रही, सोलह सौ सत्रह रन बनाए, हाई स्कोर उनका छप्पन था। एवरेज यहां पर देखें तो सैंतीस का है, जो कि कहीं ना कहीं Rinku Singh भी इन्हीं के आसपास हैं। और अगर स्ट्राइक रेट की बात करी जाए तो Rinku Singh का फिलहाल काफी ज्यादा, हालांकि मैच कम खेले, मैच जैसे जैसे करके बढ़ते जाएंगे, हो सकता है कि स्ट्राइक रेट उनका थोड़ा बहुत कम हो जाए, लेकिन हाँ MS Dhoni के आसपास जरूर रहने वाला है। अब अगर बात करी जाए आईपीएल करियर की तो उर्विका आईपीएल करियर Rinku Singh का कैसा रहा है?
अगर हम Rinku Singh के आईपीएल करियर पर नजर डालते हैं तो उन्होंने अब तक इकतीस मैचेस खेले हैं, उनतीस इनिंग्स खेली है, सात सौ पच्चीस रन बनाए हैं, हाई स्कोर उनका रहा है सिक्सटी सेवन रन का और एवरेज है thirty six point two five और स्ट्राइक रेट जो है वो है one forty two point one six.
बिल्कुल यही आईपीएल का करियर था जहां से उनकी जर्नी शुरू हुई थी और लोगों ने उन्हें पहचानना शुरू कर दिया था। अब अगर MS Dhoni की बात करी जाए जो Cricket के लेजेंड हैं, पांच आईपीएल ट्रॉफी जो है वो टीम को जिता चुके हैं। चेन्नई सुपर किंग्स को ढाई सौ मैच उन्होंने खेले हैं, इसमें दो सौ innings के लिए पांच हज़ार बयासी रन बनाए हैं। अगर हाई स्कोर की बात करी जाए तो ये 84 है। एवरेज जो है वो अड़तीस दशमलव आठ का है, जो काफी अच्छा है टी ट्वेंटी के हिसाब से भी। स्ट्राइक रेट जो है वो एक सौ पैंतीस दशमलव नौ के आसपास का है। तो ये बताता है कि आईपीएल में Rinku Singh जो है वो MS Dhoni के काफी ज्यादा क्लोज फिलहाल नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन आने वाले एक दो सीजन के बाद जरूर हम ये कह सकते हैं कि अब कंपैरिजन करना जो है वो जायज बात है।
करियर ग्राफ जो होता है कपिल, वो एक्सपीरियंस के साथ साथ ही बढ़ता है, तो अगर हम उनका कंपैरिजन कर रहे हैं तो आने वाले टाइम में शायद वो कहीं ना कहीं कंपेयर कंपेटिटिव नज़र आते हैं MS Dhoni से। अगर हम बात करें कि Rinku Singh की क्या कन्वर्सेशन रही है MS Dhoni से, तो उस पर लेकर उनका कहना है, my conversation with MS Dhoni was productive. He has been a finisher throughout his career and I am doing the same job for KKR in IPL. I asked him about the ways to get better in my game. He told me that I was batting well and suggested to continue doing the same stuff. इसका सरासर मतलब ये है कि Rinku Singh जो भी कर रहे हैं उन्हें वही करना चाहिए। अगर लोग उनकी कंपैरिजन MS Dhoni से कर भी रहे हैं तो उन्हें ये नहीं कि मैं भी उन्हीं की तरह खेलने लगूँ या उन्हीं की जैसी स्ट्रेटजीज अपनाने लगूँ, नहीं, वो जैसा कर रहे हैं वो उसी को कंटिन्यू करें।
बिल्कुल, अब टी ट्वेंटी सीरीज की अगर बात करी जाए तो पहले दो मैचों में शानदार परफॉर्मेंस रहा, स्टैट हम आपको दिखा चुके हैं। सूर्य कुमार यादव की अगर बात करी जाए तो उन्होंने भी ये कह दिया है कि Rinku Singh reminds me of MS Dhoni, तो फिर भैया मुझे कहने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। और सूर्य कुमार यादव ने एक पॉइंट जो है वो रेज किया है, उन्होंने कहा है कि जब FINISHER का गेम होता है तो काम रहना पड़ता है और Rinku Singh उसी कामनेस के संग जो है वो परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ रहे हैं।
कपिल, अगर हम बात करें वीरेंद्र सहवाग की तो वो भी कहीं ना कहीं Rinku Singh की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। उनका मानना है कि FINISHER की पोजीशन पे अब तक जो है सिर्फ दो ही लोग हमेशा सक्सेसफुल होते नजर आए थे, वो है MS Dhoni और युवराज सिंह। लेकिन Rinku Singh जिस तरीके का प्रदर्शन हमें दे रहे हैं, हो सकता है आने वाले टाइम में बेस्ट FINISHER का खिताब उन्हें मिल जाए।
बिल्कुल, काफी सारे फॉर्मर क्रिकेटर जो है वो तारीफ कर रहे हैं Rinku Singh की। अब इसमें एक और नाम आता है किरण मोरे का, जो 1983 के चैंपियन प्लेयर रहे हैं और विकेट कीपर भी थे। उन्होंने कहा है कि I have been anticipating his chance to join the Indian team, he is best suited for the number five और सिक्स पोजीशन। और सब यही कह रहे हैं कि काम है, कंपोज है, फिनिश अच्छा करते हैं और खास तौर पर अगर उनके गेम की बात करी जाए जो सिक्सेस वो लगाते हैं ना, एकदम क्लियरली लगाते हैं, मतलब बाउंड्री के आसपास बॉल गिरती नहीं है।
कपिल, सिर्फ इंडियन क्रिकेटर्स ही नहीं, पूरे दुनिया के क्रिकेटर्स जो भी Rinku Singh के प्रदर्शन को देख रहा है उनकी तारीफ कर रहा है। बात अगर हम वेस्ट इंडीज़ के इयान बिशप की करें तो कहीं ना कहीं वो भी उनकी तारीफ करते हुए नजर आए। उनका कहना है Rinku Singh has been an inspirational story. बिल्कुल सरासर साफ सच्ची बात तो ये है कि जिस तरीके की स्टोरी Rinku Singh की रही है, जिस तरीके से उन्होंने संघर्ष किया है, जिस तरीके से वो खेल रहे हैं, मुझे लगता है कि जितने भी क्रिकेटर्स जो Cricket में आना चाहते हैं वो उनके लिए एक इंस्पिरेशनल साबित हो रहे हैं।
बिल्कुल, तो हम यही स्टोरी का एंड यहीं पर करेंगे और जनता से पूछेंगे जो हमें लोग देख रहे हैं कि क्या Rinku Singh जो है वो अगले MS Dhoni बन सकते हैं, क्योंकि उनकी जर्नी जो है वो अलीगढ़ से शुरू हुई थी और धीरे धीरे करके उनका इंटरनेशनल Cricket में नाम तो हो चला है। और सारे फॉर्मर क्रिकेटर्स क्या कह रहे हैं ये भी हमने आपको बता दिया। अब आपका जो है वो काम ये है कि आप रिएक्शन दे सकते हैं और बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है।